नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। तो बच्चों, इसके पिछले वीडियो में हम लोग पढ़ लिए थे कोण किसे कहते हैं, है ना, कोण को किस प्रकार से सूचित किया जाता है, कोण को किस तरह से मापा जाता है। तो बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कोण के प्रकार के बारे में कि कोण कितने प्रकार के होते हैं, है ना। समकोण किसे कहते हैं, न्यून कोण किसे कहते हैं, अधिक कोण किसे कहते हैं, ऋजु कोण क्या होता है, पुनर्युक्त कोण क्या होता है, संपूरक कोण किसे कहते हैं, पूरक कोण किसे कहते हैं, ये सभी कोण के बारे में हम लोग आज की वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों, यदि आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बगल में जो बेल आइकन घंटी है उसको प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए बच्चों, हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं।
तो बच्चों, आज का जो हमारा सबसे पहला टॉपिक है वो है कोण के प्रकार ना। आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे कोण के प्रकार के बारे में, ठीक है। क्या पढ़ेंगे? कोण के प्रकार के बारे में, ठीक है, कि कोण कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, कोण कितने प्रकार के होते हैं। चलिए, सब, सबसे पहला कोण जो है हमारा वह है समकोण, RIGHT ANGLE. तो समकोण किसे कहेंगे, RIGHT ANGLE किसे कहेंगे, तो ये देख लीजिए थोड़ा सा। तो कोण बनता है दो किरण से, है ना। कितना किरण से बनता है? दो किरण से। तो मान लीजिए यहाँ पे देखिए एक किरण हम लोग ले लिए, एक किरण इस तरह से ले लिए, और एक किरण और लेते हैं जो इस पर सीधा रहेगा, है ना, जो इस पर क्या गिरेगा, हम सीधा गिरेगा, है ना। एक किरण और लेते हैं जो इस पर हम पूरा सीधा गिरता है, देखिए ध्यान से, है ना, जो इस पर पूरा सीधा गिरेगा, देखिए ध्यान से, सीधा होना चाहिए, देख लीजिए, है ना, सीधा। ये दो किरण है, ये दोनों किरण एक दूसरे पर देख रहे हैं सीधा सीधे एकदम खड़ा है। तब जो यहाँ जो कोण बनता है, इसी कोण को हम लोग बोलते हैं समकोण, यानी 90 डिग्री। जब जो यहाँ कोण बनता है उसका बोलते हैं हम लोग 90 डिग्री, और 90 डिग्री के कोण को ही क्या बोला जाता है? समकोण, है ना। क्या बोला जाता है? समकोण। जैसे मान लेते हैं ये ए है, ये ओ है और बी है, है ना, क्या है? बी है, ठीक है। तो इस तरह के कोण को हम लोग क्या बोलते हैं? समकोण। सीधा शब्द में याद रखना है कि 90 डिग्री के कोण को क्या बोलते हैं? समकोण, या वह कोण जिसकी माप 90 डिग्री हो उसे क्या कहते हैं? समकोण। और समकोण पहचानेंगे कैसे? तो ध्यान रखना है कहीं भी और कभी भी, है ना, कहीं भी और कभी भी कोई भी रेखा अगर किसी रेखा पर सीधा सीधी खड़ा हो, है ना, सीधा सीधे खड़ा हो, ठीक है, तब वहां जो कोण बनता है वो बनता है नब्बे डिग्री का। क्या बनता है? नब्बे डिग्री। हम सीधा सीधे रहेगा तो क्या बनेगा? नब्बे डिग्री का, ठीक है। और ये जो आप लोग सिंबल देख रहे हैं इस टाइप वाला, ये ये सिंबल ही कहलाता है नब्बे डिग्री, है ना। देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे ये जो है सिंबल आपको दिख रहा है, यही क्या कहलाता है हमारा नब्बे डिग्री। कहीं भी ये सिंबल दिख जाए आपको तो आपको समझ लेना है कि ये नब्बे डिग्री का कोण है। और ऐसे भी आप लोग को पता चल जाएगा, है ना। क्या रहेगा? एक रेखा दूसरे पर सीधा सीधे खड़ा रहेगा। जब एक रेखा दूसरे पर सीधा सीधे खड़ा है तब उसको हम लोग बोलते हैं क्या चीज? समकोण, है ना। क्या बोलते हैं? समकोण। और रेखा को बोलते हैं कि ये जो रेखा है वो एक दूसरे पर लंब है, है ना। जैसे कि यहाँ बोल सकते हैं कि किरण ओबी पर लंब क्या है? ओए, यानी ओए जो है किरण ओबी पर क्या है? लंब है, ठीक है। तो जब एक किरण दूसरे पर सीधा खड़ा रहे, सीधा एकदम, है ना, सीधा खड़ा रहे, तब जो यहाँ पे कोण बनता है उसी को हम लोग बोलते हैं समकोण, ठीक है। तो इसका डेफिनेशन लिख सकते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए इसका हम लोग डेफिनेशन लिख लेते हैं। तो बच्चों आप लोग डेफिनेशन लिख लीजिएगा कि वह कोण जिसकी माप नब्बे डिग्री हो, वह कोण जिसकी माप नब्बे डिग्री हो उसे समकोण कहते हैं, ना। वह कोण जिसकी माप नब्बे डिग्री हो उसे समकोण कहते हैं। आप लोग सीधा याद रखिएगा कि नब्बे डिग्री का कोण को बोलेंगे समकोण, ठीक है। जहां भी नब्बे डिग्री का कोण बनेगा वहां पर एक रेखा दूसरे पर सीधा सीधा खड़ा रहेगा, है ना। जहां पर भी नब्बे डिग्री का कोण बनेगा वहां पर एक रेखा दूसरे पर सीधा खड़ा रहेगा, सीधा सीधी क्या रहेगा? खड़ा रहेगा, ठीक है। चलिए तो ये हमारा हो गया समकोण यानी पहला कोण। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं दूसरे कोण की तरफ। तो बच्चों आप लोग देख सकते हैं, है ना, दूसरा है हमारा न्यून कोण, है ना, न्यून कोण Acute Angle, ठीक है। तो न्यून कोण किसे कहेंगे, है ना, न्यून कोण किसे कहेंगे, इसको हम लोग समझते हैं, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं ये हमारा क्या है? समकोण है। ये हमारा क्या है? समकोण है, है ना। ये हमारा जो है समकोण है। ध्यान से देखिए ना, यहाँ देखिए अगर किरण ओ ए, यहाँ पे अगर ये किरण ओ ए को अगर सीधा रख रहे हैं तो ये हमारा क्या हो गया? समकोण हो गया, ठीक है, समकोण हो गया। तो न्यून कोण किसको कहते हैं? तो बोलता है वह कोण जिसकी माप जीरो डिग्री से बड़ा हो और नब्बे डिग्री से छोटा हो तो बोलते हैं न्यून कोण, है ना। वह कोण जिसकी माप जीरो डिग्री से बड़ा हो और नब्बे डिग्री से क्या हो? छोटा हो, ठीक है। तो नब्बे डिग्री से यहाँ छोटा है, मतलब यहाँ पे क्या करेंगे, किरण ओए जो दिख रहा है आपको, ओए को जो करेंगे क्या, इस तरफ झुका देंगे। अगर इस तरफ इसको झुका दिए, इस तरफ अगर इसको झुका दिए, तब जो यहाँ कोण बन रहा है, है ना, तब जो यहाँ कोण बनेगा ये क्या बनेगा? नब्बे डिग्री से छोटा बनेगा। तब इसी कोण को हम लोग क्या बोलेंगे? न्यून कोण, है ना। क्या बोलेंगे? न्यून कोण बोलेंगे। क्या बोलेंगे? न्यून कोण, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा वह कोण जिसकी माप, है ना, जिसकी माप क्या हो, जीरो डिग्री से बड़ा हो और नब्बे डिग्री से छोटा हो, वह कोण जिसकी माप जीरो डिग्री से बड़ा हो और नब्बे डिग्री से छोटा हो उसी को बोलते हैं न्यून कोण, ठीक है। चलिए देखिए इसका हम लोग फिगर बना देते हैं, देखिए ध्यान से।
देखिए ये एक किरण ले लिए ओ बी, ये हमारा किरण क्या है, ओ बी है, ये ओ और ये हमारा बी, तो ये किरण हमारा क्या हो गया, ओ बी। अब एक किरण ओ ए लेते हैं, देखिए तो ओ ए जो लेंगे हम लोग किरण, यहाँ देखिए तो ओ ए को अगर सीधा रखेंगे तो ये क्या रहेगा, नब्बे डिग्री रहेगा, मतलब समकोण रहेगा। तो हम बना रहे हैं न्यून कोण। तो न्यून कोण का डेफिनेशन क्या है, तो न्यून कोण का डेफिनेशन है कि वह कोण जिसकी माप जीरो से बड़ा हो लेकिन नब्बे से छोटा हो, तो नब्बे से छोटा रहेगा तो इस साइड झुका देंगे, इसको और इस साइड झुका देते हैं, ये हमारा क्या बन गया, न्यून कोण, है ना। अब जो यहाँ जो कोण है, ठीक है ध्यान से इसको मान लीजिए ओ ए। अब ये जो हमारा कोण है, ये कोण क्या है, ये कोण का मान जब भी रहेगा तो क्या रहेगा, जीरो डिग्री से बड़ा रहेगा और नब्बे डिग्री से छोटा रहेगा, है ना। जीरो डिग्री से बड़ा रहेगा, नब्बे डिग्री से छोटा रहेगा, मतलब एक्स के स्थान पर, एक्स के स्थान पर जब भी आएगा तो क्या आएगा, जीरो से बड़ा आएगा और नब्बे से छोटा आएगा। इसलिए यहाँ पे लिख देते हैं ना, एक्स के स्थान पर जो मान होगा हमारा वो क्या होगा, जीरो डिग्री से बड़ा होगा और नब्बे डिग्री से क्या होगा, छोटा होगा, है ना, नब्बे डिग्री से क्या होगा, छोटा होगा। तो चलिए इसका डेफिनेशन लिख लेते हैं, देखिए ध्यान से। तो जो आप लोग है ना न्यून कोण का परिभाषा लिख लिए हैं, वह कोण जिसकी माप जीरो डिग्री से बड़ा हो और नब्बे डिग्री से छोटा हो उसे न्यून कोण कहते हैं, है ना। वह कोण जिसकी माप जीरो डिग्री से बड़ा हो और नब्बे डिग्री से छोटा हो उसे कहते हैं न्यून कोण। तो न्यून कोण का अगर आप लोग का एग्जाम्पल बोला जाए लिखने के लिए, एग्जाम्पल, तो आप लोग एग्जाम्पल में लिख सकते हैं, है ना। एग्जाम्पल में लिख सकते हैं एक डिग्री, ठीक है, दो डिग्री भी लिख सकते हैं, तीस डिग्री भी लिख सकते हैं, ठीक है, चालीस डिग्री भी लिख सकते हैं, पचास डिग्री भी लिख सकते हैं, ठीक है, साठ डिग्री भी लिख सकते हैं, ठीक है, नवासी डिग्री भी लिख सकते हैं, लेकिन नब्बे डिग्री नहीं लिख सकते हैं क्योंकि नब्बे से छोटा होना चाहिए। अगर नब्बे हो जाएगा, है ना, नब्बे अगर हो जाएगा तो हो जाएगा समकोण, न्यून कोण नहीं रहेगा, ठीक है। तो इसको आप लोग एग्जाम्पल में लिख सकते हैं। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले कोण की तरफ। तो बच्चों आप लोग देख सकते हैं हमारा अगला है यानी तीन नंबर जो है हमारा अधिक कोण, है ना, क्या है, अधिक कोण, obtuse Angle, है ना, अधिक कोण obtuse Angle, है ना, obtuse Angle. तो अधिक कोण किसे कहेंगे, तो इसका सिंपल डेफिनेशन है कि वह कोण जिसकी माप 90 डिग्री से बड़ा हो, है ना, 90 डिग्री से बड़ा हो और 180 डिग्री से छोटा हो, 90 डिग्री से बड़ा हो और 180 डिग्री से क्या हो, छोटा हो, ठीक है, उसे बोलेंगे हम लोग अधिक कोण। वह कोण जिसकी माप क्या होगा, 90 डिग्री से बड़ा होगा और 180 डिग्री से छोटा होगा, उसी को बोलते हैं हम लोग अधिक कोण। जैसे कि देखिए इसका फिगर आप लोग देख सकते हैं। देखिए मान लीजिए ये हमारा एक किरण है, है ना, ये किरण मान लिए हैं क्या है, ओ बी, इसको मान लीजिए ओ, इसको मान लेते हैं बी, ओ बी, और एक किरण ले लेते हैं ओ ए। चलिए एक किरण हम लोग ले लेते हैं ओ ए, ठीक, देखिए ओ ए, तो ओ ए को अगर सीधा रखेंगे और सीधा इसको रखेंगे, ये कहलाएगा हमारा 90 डिग्री का कोण, यानी समकोण कहलाएगा। तो अधिक कोण का डेफिनेशन क्या है? अधिक कोण का डेफिनेशन है वह कोण जिसकी माप 90 डिग्री से बड़ा हो और 180 से छोटा हो। और देखिए ध्यान से, अगर इसको सीधा कर देंगे ये बन जाएगा 180 डिग्री का कोण। अगर सरल रेखा बना देंगे तो बन जाएगा 180 का कोण, तो ऐसे भी नहीं रहेगा, क्या रहेगा, बीच में रहेगा दोनों का, है ना। मतलब ये समझिए, ये हो गया 90 डिग्री, है ना, और इधर करेंगे तो 90 से छोटा हो जाएगा, और अगर इधर करेंगे तो 90 से बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लाकर छोड़ देंगे, ठीक है। तो यही हो गया हमारा क्या चीज, अधिक कोण ना, इसको मान लेते हैं बी। तो यहाँ जो कोण बनेगा ये होगा हमारा अधिक कोण, ठीक है। इसको मान लेते हैं एक्स डिग्री। इसका जो मान होगा वो क्या होगा, 90 डिग्री से बड़ा होगा और 180 डिग्री से छोटा होगा, हाँ, लिख दिए एक्स, मतलब एक्स के स्थान पर जब भी लिखाएगा तो 90 डिग्री और 180 डिग्री के बीच वाला वैल्यू लिखाएगा, है ना, 90 डिग्री और 180 डिग्री के बीच वाला वैल्यू लिखाएगा। तो अधिक कोण को आप लोग याद रखिएगा कि वह कोण जिसकी माप 90 डिग्री से बड़ा हो और 180 डिग्री से छोटा हो उसे अधिक कोण कहते हैं, है ना। वह कोण जिसकी माप 90 डिग्री से बड़ा हो और 180 डिग्री से छोटा हो उसे अधिक कोण कहते हैं, ठीक है। तो चलिए इसका डेफिनेशन हम लोग लिख लेते हैं, देखिए ध्यान से। तो बच्चों आप लोग देख सकते हैं, है ना, इसका डेफिनेशन हम लोग लिख लिए हैं। देखिए वह कोण, है ना, वह कोण जिसकी माप 90 डिग्री से बड़ा हो और 180 डिग्री से छोटा हो उसे अधिक कोण कहते हैं, ठीक है, उसे अधिक कोण कहते हैं। इसका एग्जाम्पल में आप लोग लिख सकते हैं, है ना, इसका एग्जाम्पल आप लोग लिख सकते हैं, इक्यानवे डिग्री लिख सकते हैं, 100 डिग्री लिख सकते हैं, ठीक है, 120 डिग्री लिख सकते हैं, 160 डिग्री लिख सकते हैं, है ना, एक सौ नवासी, एक सौ उनासी डिग्री लिख सकते हैं, एक सौ उनासी डिग्री, लेकिन 180 नहीं लिखना है। जब भी होना चाहिए तो 90 से बड़ा होना चाहिए और 180 से छोटा होना चाहिए, ठीक है। तो इसको आप लोग याद रखिएगा। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले कोण की तरफ। तो बच्चों अगला कोण है हमारा रिजु कोण, है ना, रिजु कोण, Straight Angle, रिजु कोण, Straight Angle. तो रिजु कोण किसे कहेंगे, समझिए, सिंपल इसमें याद रखिएगा, 180 डिग्री के कोण को हम लोग बोलते हैं रिजु कोण, है ना। 180 डिग्री के कोण को क्या बोला जाता है, रिजु कोण या सरल कोण, है ना, या सरल कोण भी इसको बोलते हैं, ठीक है। 180 डिग्री के कोण को बोला जाता है रिजु कोण या सरल कोण, है ना, रिजु कोण या सरल कोण। क्योंकि इसको रिजु कोण या सरल कोण क्यों बोलते हैं, क्योंकि जब 180 डिग्री का कोण बनता है तब जो हमारा जो कोण है वो एक लाइन का रूप ले लेता है, है ना, तब जो हमारा कोण है वो एक लाइन का रूप ले लेता है। देखिए ध्यान से कैसे, मान लीजिए, देखिए यहाँ पे ध्यान से, ये किरण हो गया आपका ओ बी, ये किरण आपका क्या हो गया ओ बी। चलिए तो एक और किरण लेते हैं, इसको दूसरा कलर से ले लेते हैं, एक और किरण, चलिए एक और किरण लेते हैं। तो देखिए ध्यान से यहाँ पे एक और ले लेते हैं, ठीक है। चलिए तो देखिए ध्यान से, हम लोग पढ़े ना कि अगर सीधा रहेगा तो बनेगा नब्बे डिग्री का कोण, और इधर चला जाएगा तो बनेगा न्यून कोण, और इधर चला जाएगा तो क्या बनेगा अधिक कोण। अब इसी को हम सीधा ले आइए, सीधा एकदम, देखिए ये एक लाइन का रूप ले लिया, किसका रूप ले लिया, एक लाइन का रूप ले लिया। तब जो यहाँ जो कोण बनेगा इसी को बोलते हैं 180 डिग्री ना, इसलिए इसको बोला जाता है ऋजु कोण या सरल कोण, है ना, Straight Angle, ऋजु कोण या सरल कोण, क्योंकि 180 डिग्री का कोण में दोनों किरण क्या होता है, एक लाइन का रूप ले लेता है, एक रेखा का रूप ले लेता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इसका परिभाषा, 180 डिग्री के कोण को क्या बोलते हैं, 180 डिग्री के कोण को हम लोग बोलते हैं ऋजु कोण या सरल कोण, है ना, ऋजु कोण या सरल कोण, याद रखिएगा। और जब भी आपको कोई बोलेगा कि 180 डिग्री का कोण बनाओ, तो कुछ नहीं करना है आपको, बस एगो लाइन खींचना है, लाइन के बीच में एगो बिंदा देना है, बिंदा के दे करके ऐसे कर देना है और ऐसे करके लिख देना है 180 डिग्री, बन गया 180 डिग्री का कोण, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, 180 डिग्री के कोण को हम लोग क्या बोलते हैं, ऋजु कोण, ऋजु कोण या सरल कोण। चलिए इसका डेफिनेशन हम लोग लिख लेते हैं, इसका डेफिनेशन लिख लीजिएगा, है ना। वह कोण जिसकी माप 180 डिग्री हो उसे ऋजु कोण कहते हैं, है ना, उसे ऋजु कोण कहते हैं। तो चलिए अगला कोण की तरफ हम लोग चलते हैं। तो बच्चों आप लोग देख सकते हैं पांचवा कोण, है ना, पांचवा कोण का नाम है पुनर्युक्त या प्रतिवर्ती कोण, है ना, पुनर्युक्त या प्रतिवर्ती कोण, है ना, याद रखिएगा, पुनर्युक्त या प्रतिवर्ती कोण, रिफ्लेक्स एंगल, है ना, रिफ्लेक्स एंगल क्या है, रिफ्लेक्स एंगल। तो पुनर्युक्त या प्रतिवर्ती कोण किसको कहते हैं, है ना, पुनर्युक्त या प्रतिवर्ती कोण किसको कहते हैं, तो इसको भी याद रखना है ना, इसका भी डेफिनेशन बहुत सिंपल है। इसको बोलेंगे तो वह कोण जिसकी माप 180 डिग्री से बड़ा होगा, है ना, 180 डिग्री से बड़ा होगा और 360 डिग्री से छोटा होगा, है ना, वह कोण जिसकी माप 180 डिग्री से बड़ा होगा और 360 डिग्री से छोटा होगा, ठीक है। वह कोण जिसकी माप 180 से क्या होगा, बड़ा, लेकिन 360 से क्या होगा, छोटा, ठीक है। जैसे देखिए ध्यान से, देखिए यहाँ पे चलिए ये एक किरण ले लिए हैं हम, चलिए ये हमारा हो गया ओ बी यानी ओ बी, ठीक है। और दूसरा किरण लेते हैं तो दूसरा किरण लेते हैं ओ ए। चलिए तो पता ही होगा आपको, अगर सीधा रखेंगे तो बनेगा समकोण, इस इस तरफ झुका देंगे तो बनेगा न्यून कोण, इस तरफ झुका देंगे तो बनेगा अधिक कोण, सीधा कर देंगे तो बनेगा कौन सा कोण, ऋजु कोण। और अगर थोड़ा सा और झुका देते हैं इसको, इस टाइप से कर देते हैं, तब इसी कोण को बोलते हैं हम लोग पुनर्युक्त या प्रतिवर्ती कोण, है ना। क्या बोलेंगे, पुनर्युक्त या प्रतिवर्ती कोण। देखिए ये कौन कहलाएगा हमारा, पुनर्युक्त या प्रतिवर्ती कोण, ठीक है। ये हमारा क्या कहलाएगा, पुनर्युक्त या प्रतिवर्ती कोण। तो इसका जो माप होता है वो क्या होता है, 180 डिग्री से बड़ा होता है और 360 डिग्री से छोटा होता है। इसका माप क्या होता है, 180 डिग्री से बड़ा होता है और 360 डिग्री से क्या होता है, छोटा होता है, ठीक है, याद रखिएगा, है ना। वह कोण जिसकी माप 180 डिग्री से बड़ा हो और 360 डिग्री से क्या हो, छोटा हो, क्या बोलेंगे हम लोग, पुनर्युक्त कोण, है ना। 180 से बड़ा हो और 360 से छोटा हो, ठीक। लिखते हैं इसका डेफिनेशन, देखिए ध्यान से, वह कोण। तो बच्चों आप लोग देख सकते हैं हम लोग लिख लिए हैं कौन, है ना, कोण का परिभाषा, वह कोण जिसकी माप 180 डिग्री से बड़ा हो एवं 360 डिग्री से छोटा हो उसे पुनर्युक्त या प्रतिवर्ती कोण कहते हैं, है ना। वह कोण जिसकी माप 180 डिग्री से बड़ा हो एवं 360 डिग्री से छोटा हो उसे पुनर्युक्त कोण कहते हैं, ठीक है। चलिए इसका आप लोग एग्जाम्पल लिख सकते हैं, जैसे में, जैसे में आप लोग लिख सकते हैं एक सौ इक्यासी डिग्री लिख सकते हैं, 190 डिग्री लिख सकते हैं, 200 डिग्री लिख सकते हैं, है ना, 280 डिग्री लिख सकते हैं, 300 डिग्री लिख सकते हैं, 350 डिग्री लिख सकते हैं, तीन सौ उनसठ डिग्री लिख सकते हैं, 360 नहीं लिख सकते। जब भी रहेगा तो 180 से बड़ा रहेगा और 360 से छोटा रहेगा, ठीक है। चलिए तो हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले कोण की तरफ। तो बच्चों अगला कोण है हमारा संपूरक कोण, है ना, SUPPLEMENTARY ANGLE, है ना, SUPPLEMENTARY ANGLE, संपूरक कोण, SUPPLEMENTARY ANGLE, SUPPLEMENTARY ANGLE. तो संपूरक कोण किसे कहते हैं समझिए, यहाँ तो सिंपल याद रखना है, ऐसा दो कोण जिसका योग 180 डिग्री हो, है ना, ऐसा दो कोण जिसका योग 180 डिग्री हो, कितना डिग्री हो, 180 डिग्री हो, उसको हम लोग बोलते हैं संपूरक कोण, है ना।
ऐसा दो कोण जिसको जोड़ने पर 180 डिग्री आ जाए, है ना, ऐसा दो कोण जिसको जोड़ने पर 180 डिग्री आ जाए तो उसको बोलते हैं संपूरक कोण, SUPPLEMENTARY ANGLE। जैसे कि देखिए 60 डिग्री और प्लस 120 डिग्री, इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 180 डिग्री आएगा। ये हमारा क्या कहलाएगा, संपूरक कोण। देखिए देखिए 150 डिग्री और प्लस 30 डिग्री जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 180 डिग्री, तो ये क्या कहलाएगा हमारा, SUPPLEMENTARY ANGLE, है ना, संपूरक कोण। मतलब 150 कहलाएगा 30 का संपूरक, 30 कहलाएगा 150 का संपूरक, ठीक है। देखिए जैसे कि 120 डिग्री में 60 डिग्री जोड़ देते हैं तो कितना आता है, 180 डिग्री आता है, आता है ना। तो 60 डिग्री कहलाएगा 120 डिग्री का संपूरक और 120 डिग्री कहलाएगा 60 डिग्री का संपूरक, ठीक है। उसी प्रकार देखिए ध्यान से, अगर बोलेगा आपसे कि 130 डिग्री का संपूरक कोण क्या होगा, 130 डिग्री का संपूरक कोण क्या होगा, तो आप लोग को सोचना है कि इसमें कितना जोड़ देंगे ताकि 180 मिल जाएगा। तो देखिए, तो अगर इसमें हम 50 डिग्री जोड़ देते हैं तो कितना आ जाता है, 180 डिग्री, ठीक है, आ जाता है ना। तो 130 का संपूरक कोण क्या होगा, 50 डिग्री, और 50 डिग्री का संपूरक कोण क्या होगा, 130 डिग्री। जैसे बोलेगा कि आपको, है ना, 110 डिग्री का संपूरक बताइए, तो आपको ये सोचना है कि 110 डिग्री में क्या जोड़ें ताकि 180 डिग्री मिल जाना चाहिए। 110 डिग्री में क्या ऐसा जोड़ दें ताकि, है ना, 180 डिग्री मिल जाना चाहिए, ठीक है। देखिए 110 डिग्री में अगर हम 70 डिग्री जोड़ देंगे क्या मिल जाएगा, 180 डिग्री मिल जाएगा, मिल जाएगा ना। तो 110 का संपूरक क्या होगा, 70 डिग्री, और 70 डिग्री का संपूरक क्या होगा, 110 डिग्री, हाँ, 110 डिग्री का संपूरक होगा 70 डिग्री, और 70 डिग्री का संपूरक क्या होगा, 110 डिग्री, ठीक है। तो इसको आप लोग को ध्यान में रखना है। तो इसका परिभाषा ये हो जाएगा कि ऐसा दो कोण जिसको जोड़ने पर 180 डिग्री हो जाए, है ना, ऐसा दो कोण जिसको जोड़ने पर 180 डिग्री हो जाए उसी को बोलते हैं हम लोग संपूरक कोण ना, उसी क्या बोलते हैं हम लोग, संपूरक कोण बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, उसी को बोला जाता है संपूरक कोण, ठीक है। चलिए तो इसका परिभाषा हम लोग लिख लेते हैं। बच्चों आप लोग देख सकते हैं संपूरक कोण का परिभाषा, है ना, लिखा हुआ यदि दो कोणों का योग 180 डिग्री हो तो उसे संपूरक कोण कहते हैं, है ना। यदि दो कोणों का योग 180 डिग्री हो तो उसे संपूरक कोण कहते हैं, ठीक है। यदि दो कोणों का योग 180 डिग्री हो तो उसे संपूरक कोण कहते हैं। जैसे देखिए आप लोग एग्जाम्पल देख लीजिए, देखिए 120 डिग्री और प्लस 60 डिग्री तो हम जोड़ते हैं, क्या आता है? 180 डिग्री। तो 120 कहलाएगा 60 का संपूरक और 60 कहलाएगा 120 का संपूरक, है ना। 120 का कहलाएगा 60 का संपूरक और 60 का कहलाएगा 120 का संपूरक, ठीक है, क्योंकि ये दोनों को जोड़ने पे क्या आ रहा है? 180 डिग्री, है ना, क्या आ रहा है? 180 डिग्री। तो इसी प्रकार से देखें तो लिख सकते हैं ना 120 डिग्री और 60 डिग्री, लिख सकते हैं ना 150 डिग्री और 30 डिग्री, 150 30 को जोड़ेंगे तो कितना आएगा? 180 डिग्री। लिख सकते हैं ना 170 डिग्री और 10 डिग्री, 170 और 10 को जोड़ेंगे तो 180 आएगा। लिख सकते हैं 110 डिग्री और 70 डिग्री, है ना, लिख सकते हैं ना एक सौ सौ डिग्री और 80 डिग्री। इसमें सभी को जोड़ेंगे तो कितना आएगा? 180 डिग्री आएगा। इसलिए ये सभी एक दूसरे का क्या कहलाएगा? संपूरक कोण कहलाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने अगले कोण की तरफ। तो बच्चों अगला कोण है हमारा पूरक कोण, है ना, Complementary Angle. पूरक कोण, Complementary Angle. तो इसमें ध्यान रखना है आप लोग को, ऐसा दो कोण जिसको जोड़ने पर 90 डिग्री आना चाहिए, है ना, ऐसा दो कोण जिसका योग 90 डिग्री हो, तो उसी दो कोण को हम लोग बोलते हैं पूरक कोण, है ना। वही दोनों कोण एक दूसरे का कहलाता है पूरक कोण, है ना। ऐसा दो कोण जिसको जोड़ने पर 90 डिग्री आना चाहिए, है ना, ऐसा दो कोण जिसको जोड़ने पर कितना आना चाहिए? 90 डिग्री का कोण आना चाहिए, ठीक है। दो कोण ऐसा लीजिए और उसको जोड़ दीजिए, अगर जोड़ने पर 90 डिग्री आ गया तो दोनों कहलाएगा पूरक कोण, वो दोनों क्या कहलाएगा? पूरक कोण। जैसे देखिए 60 डिग्री में अगर हम लोग 30 डिग्री को जोड़ देते हैं तो कितना आता है? 90 डिग्री। 60 कहलाएगा 30 का पूरक, 30 कहलाएगा 60 का पूरक। तो देखिए 70 डिग्री और प्लस 20 डिग्री कर देते हैं तो कितना आएगा? 90 डिग्री। 70 कहलाएगा 20 का पूरक, 20 कहलाएगा 70 का पूरक, ठीक है। तो ऐसा दो कोण जिसको जोड़ने पर कितना आना चाहिए? 90 डिग्री आना चाहिए, तो उसी को बोलेंगे हम लोग पूरक कोण, है ना। ऐसा दो कोण जिसको जोड़ने पर कितना आना चाहिए? 90 डिग्री का कोण आना, आना चाहिए, उसी को कहते हैं पूरक कोण, ठीक है। चलिए तो इसका परिभाषा लिख लेते हैं, देखिए ध्यान से। तो बच्चों आप लोग देख सकते हैं डेफिनेशन, है ना। यदि दो कोणों का योग 90 डिग्री हो तो उसे पूरक कोण कहते हैं, है ना। यदि दो कोणों का योग 90 डिग्री हो तो उसे पूरक कोण कहते हैं। जैसे आप लोग एग्जाम्पल लिख सकते हैं, जैसे देखिए 30 डिग्री में अगर हम 60 डिग्री को जोड़ दें तो क्या आएगा? 90 डिग्री आएगा, ये दोनों होगा पूरक कोण। 70 डिग्री में अगर हम लोग 20 डिग्री को जोड़ दें क्या आएगा? 90 डिग्री आएगा, तो ये दोनों कहलाएगा पूरक कोण। चलिए 50 डिग्री में अगर हम लोग 40 डिग्री को जोड़ दें तो कितना आएगा? 90 डिग्री आएगा, तो ये दोनों कहलाएगा पूरक कोण, ठीक है। तो आप लोग है ना कोण को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। चलिए तो एक बार फिर से हम लोग है ना हाईलाइट कर लेते हैं, ध्यान से देखिएगा, देखिए ध्यान से यहाँ पे मान लीजिए ये हमारा एक किरण है, ठीक है, और मान लीजिए ये हमारा दूसरा किरण है। तो अगर एक किरण दूसरे पर सीधा खड़ा हो, सीधा, ना, सीधा खड़ा हो, तब जो यहाँ कोण बनता है वो होता है नब्बे डिग्री का, और इसको हम लोग बोलते हैं समकोण। क्या बोलते हैं? समकोण। चलिए दूसरा देखें, और ये कोण यहाँ पे है दिया हुआ, और एक किरण ले लिए और एक किरण और ले लिए, तो अब इस सीधा, इस किरण सीधा इसको इस तरफ झुका दिए, इस तरफ झुका दिए, ठीक है। तो देखिए ध्यान से, तब जो यहाँ पे कोण बनेगा वो क्या बनेगा, वो रहेगा जीरो से बड़ा रहेगा और नब्बे से छोटा रहेगा, तो इसको हम लोग बोलते हैं न्यून कोण, है ना। ये क्या कहलाएगा हमारा, समकोण कहलाएगा। ये हमारा कहलाएगा समकोण, और ये हमारा क्या कहलाएगा, न्यून कोण, ठीक है। चलिए फिर देखिए ध्यान से, फिर एक तो मान लीजिए यहाँ पे किरण लिए, ठीक है, और एक दूसरा किरण लिए, देखिए ध्यान से यहाँ पे एक दूसरा किरण लिए और इसको इस तरफ झुका दिए, ठीक है। चलिए देखिए ध्यान से, तो यहाँ पे देखें तो यहाँ जो कोण बनेगा ये क्या कहलाएगा हमारा, अधिक कोण, क्योंकि नब्बे डिग्री से बड़ा रहेगा और 180 डिग्री से छोटा रहेगा, ये हमारा होगा अधिक कोण। क्या होगा, अधिक कोण होगा, ठीक है। चलिए और एक सीधा लाइन खींच देंगे, सीधा लाइन, एक सीधा लाइन खींच दीजिए और बीच में दे दीजिए एक बिंदु और यहाँ पे ऐसे कर दीजिए, ये हो गया हमारा 180 डिग्री का कोण। इसको बोलते हैं रिजु कोण। क्या बोलते हैं इसको, रिजु कोण या सरल कोण, रिजु कोण या सरल कोण, ठीक है। चलिए फिर देखिए ध्यान से, फिर सीधा लेंगे इस तरह से और एक को यहाँ से किरण लेंगे, तो इसको सीधा नहीं रखना है ना ऐसे रखना है ना ऐसे रखना है, इसको और झुका देना है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम लोग क्या चीज, इसको हम लोग बोलते हैं पुनर्युक्त कोण या प्रतिवर्ती कोण, है ना, पुनर्युक्त कोण या प्रतिवर्ती कोण। ये क्या होता है, 180 डिग्री से बड़ा होता है और, है ना, 180 डिग्री से बड़ा होता है और 360 डिग्री से छोटा होता है, 180 डिग्री से बड़ा होता है और 360 डिग्री से छोटा होता है। चलिए अब अगर दो कोण का योग, अगर दो कोण का योग ना, मान लीजिए एक बीस डिग्री एक सौ साठ डिग्री जोड़ दिए, तो अगर दो कोण का योग 180 डिग्री आता है तो ये दोनों कोण क्या कहलाता है, संपूरक कोण। ये दोनों कोण क्या कहलाता है, संपूरक कोण। और अगर दो कोण का योग, जैसे मान लीजिए 20 डिग्री लिए और 70 डिग्री लिए, दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आएगा, 90 डिग्री आएगा। और दो कोण का योग 90 डिग्री आ गया, है ना, और दो कोण का योग 90 डिग्री आ गया तो इसको बोलेंगे पूरक कोण, ठीक है। तो बच्चों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं आप लोग से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।